Hello students, good morning, good morning to all of you. कैसे हैं आप? आशा करते हैं आप अच्छे होंगे, आपका पढ़ाई अच्छा से चल रहा होगा। तो आज हम लोग सीखेंगे class 10 maths exercise 3.5 question number 4 का 3 नंबर क्वेश्चन। इससे पहले 2 और 1 ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, वो नहीं देखे तो उसे देख लीजिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर कितना हो जाएगा, 4 का 3। पढ़ते हैं क्वेश्चंस को, पहले क्वेश्चंस को पढ़ते हैं। क्वेश्चंस क्या दिया, from the pair of linear equation of the following problems. इसमें हम लोगों को लीनियर इक्वेशन का दिया हुआ है, उसमें आपको कोई भी मेथड यूज करके आप इसे बना सकते हैं, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। चलिए क्वेश्चंस को आगे देखते हैं। क्वेश्चंस क्या दिया हुआ है, क्वेश्चंस है आपका Yashoda score 40 marks in a test. मतलब क्या है, यशोदा एक एग्जाम दिया, उसमें उसमें कितना नंबर लेकर आया, 40 नंबर लेकर आया उस, लेकिन 40 नंबर जो आया है वो कंडीशन दिया हुआ है। क्या कंडीशन दिया है, चलिए देखते हैं। कंडीशन ये है कि वो जो 40 नंबर लाया है वो 3 marks each right and losing 1 marks for each wrong. मतलब उसको 40 नंबर जो मिला है वो किस तरह मिला है कि हर एक क्वेश्चन को सही करने पर 3 नंबर दे रहा है, और वो एक क्वेश्चन अगर गलत कर रहा है तो 1 नंबर काट कर रहा है। मतलब वो नेगेटिव मार्किंग भी इसमें इंक्लूड कर दिया है। मतलब एक अगर सही कर रहा है तो वो क्या है, 3 नंबर उसको मिल जा रहा है। अगर वही दूसरा क्वेश्चन वो गलत कर रहा है तो 1 नंबर उसको क्या करेगा, माइनस भी हो जाएगा। तो ये चीज़ों को समझिए। तो इस तरह से जब वो दिया एग्जाम तो उसको कितना मिल रहा है आपका, कोई आपको 40 मार्क्स मिल रहा है। कितना मिल रहा है, 40। ये किस कंडीशन में, जब उसे एक क्वेश्चन पर 3 मिल रहा है, गलत होने पर 1 कट रहा है, तो इसको 40 नंबर मिल गया। उसी तरह फिर से क्या बोल रहा है, फिर एक और एग्जाम दिया और उसमें उसने क्या किया कि 50 नंबर लेके आया। कितना नंबर लेकर आ गया, 50 नंबर लेकर आ गया, ठीक है। लेकिन इस बार क्या है कि हर एक सही पर उसे 4 नंबर दे रहा है। 50 नंबर आया तो उसमें हर एक सही पर 4 नंबर दे रहा है, लेकिन गलत होने पर 2 नंबर कट रहा है। तो इस प्रकार सेम रहेगा। 50 नंबर लेकर आया कब, जब उसको एक पर 4 सही और एक गलत पर 2 गलत हो जा रहा है, 2 मार्क्स कट रहा है, तो उसे मिल रहा है 50 नंबर। 40 का मिल रहा है, एक पर 3 सही और एक गलत होना तो एक कट हो जा रहा है। तो क्या पूछ रहा है हमारे पास, क्वेश्चंस क्या है, क्वेश्चन से पूछा क्या गया वो हमें सबसे important, how many questions were in the test. तो पूछ रहा है कि जो टेस्ट लिया है उसमें कितने क्वेश्चंस थे, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए हम लोग निकालते हैं पहले टेस्ट का, जो क्वेश्चन पूछा जाए उसे हम लोग लेट मान लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम ले, ले लेते हैं लेट द नंबर ऑफ, ऐसे ले लेते हैं, लेट द नंबर ऑफ, क्या दे सकते हैं, नंबर ऑफ करेक्ट क्वेश्चन पहले ले लेते हैं, correct number of correct questions, number of correct question B X ले लिया। कितना ले लिया, एक्स है उसका जो करेक्ट क्वेश्चन है। And the number of incorrect question, incorrect question be Y, B कितना ले लिया वाई। तो टोटल क्वेश्चन यहाँ पर लिख देता हूँ, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन, तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितना हो जाएगा, तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन गलत और सही दोनों मिलाकर हो जाएगा एक्स और वाई। तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितना हो जाएगा, एक्स और वाई हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देख लेते हैं अकॉर्डिंग टू फर्स्ट कंडीशन। अब इस कंडीशन में क्या था, कंडीशन में था कि उसे हर एक सही करने पर तीन नंबर मिल रहा है और गलत करने पर एक नंबर कट हो रहा है, तो तीन नंबर तो मिल रहा है, तीन नंबर मिल रहा है, लेकिन एक करेक्ट करने पर क्या मान रहा है एक्स, तो थ्री एक्स हो जाएगा। तो ये टोटल नंबर उसे मिल गया, लेकिन उसको टोटल नंबर मिला, साथ में माइनस भी हो रहा है, कट भी हो रहा है एक नंबर करके। तो वाई का क्या करा, कटिंग वाला इनकरेक्ट क्या है, वाई माने हैं, तो वाई को क्या one Y, one into Y, Y हो जाएगा, और इक्वल टू कितना हो रहा है, पहला क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, चालीस नंबर वो स्कोर कर रहा है, कितना कर रहा है वो चालीस, और इसे इक्वेशन फर्स्ट मान लेंगे। ठीक है, दूसरा में देख लेते हैं अकॉर्डिंग टू सेकंड कंडीशन में देख लेते हैं। सेकंड कंडीशन क्या दिया हुआ है कि बोल रहा है चार नंबर करके मिलेगा हर एक क्वेश्चन पर, जो सही करेगा उसमें चार नंबर मिलेगा, और साथ में लूज भी करेगा कितना, दो, हर एक क्वेश्चन पर दो नंबर माइनस होगा, और तब उसका कितना नंबर मिल रहा है, पचास मिल रहा है। ओके, तो इसे मिल रहा है पचास नंबर। अब देखिए ये दोनों कंडीशन को आप सेटिस्फाइड कर लीजिए, अदरवाइज यहाँ से आप देख सकते हैं टू को टू टू कॉमन भी कर सकते हैं, टू को यहाँ से हटा ले तो टू को हटा लेने पर कितना आ जाएगा, टू एक्स माइनस में वाई इक्वल टू पचास, तो टू से कैंसिल कर दे तो ये कितना आ जाएगा पच्चीस, तो यहाँ से हो जाएगा two x minus Y equal to पच्चीस। इसको हम लोग ये नहीं ये मान लेते हैं सेकंड। ठीक है, क्यों ऐसा किया मैंने, क्योंकि यहाँ y है यहाँ भी y है, डायरेक्ट कटने के लिए हम लोग एलिमिनेशन मेथड इसमें इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर लिख देते हैं बाय एलिमिनेशन मेथड। ठीक है, तो एलिमिनेशन मेथड में क्या करते हैं कि इक्वेशन देखिए दोनों सेम है तो वन से हमेशा मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, तो यहाँ से मैं लिख देता हूँ equation first into one, one ही हमेशा मल्टीप्लाई करना, कब, जब दोनों में से कोई एक सेम हो। तो इधर से देख लेते हैं three x minus y equal to forty, और इक्वेशन सेकेंड इंटू में फिर से वन, तो इसमें क्या दिया हुआ है two x minus y equal to twenty five. अब यहाँ से देखिए Equation first minus second, okay, यहाँ पर माइनस, ये प्लस, ये माइनस, तो देखिए ये कैंसिल हो जाएगा प्लस माइनस में। यहाँ पर क्या हो जाएगा, थ्री एक्स में से टू एक्स जाएगा तो क्या हो जाएगा, एक्स बचेगा। प-, कितना हो जाएगा, चालीस में से प-, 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 पच्चीस चला जाएगा तो कितना हो जाएगा, पंद्रह बच जाएगा। तो एक्स का वैल्यू कितना मिल गया, पंद्रह मिल गया। अब इसको पुटिंग कर देते हैं हम लोग, तो यहाँ पर कर देते हैं put, putting x equal to पंद्रह इन इक्वेशन फर्स्ट। मैंने किसमें डाल दिया, फर्स्ट में। ये क्या है, थ्री एक्स माइनस में वाई इक्वल टू फोर्टी, तो एक्स का वैल्यू कितना मिला हमारा, पंद्रह, तो तीन गुना में हो जाएगा पंद्रह माइनस में वाई इक्वल टू चालीस, तो ये पंद्रह तिया पैंतालीस माइनस में एक्स इक्वल टू चालीस, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, माइनस में वाई चालीस माइनस पैंतालीस, तो y equal to minus y equal to minus में पाँच, माइनस माइनस कैंसल, तो y का वैल्यू कितना आ गया, पाँच। हमारा निकालना क्या था, तो देखिए करेक्ट हो जाए, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन हमें चाहिए था, तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन क्या था, एक्स और वाई दोनों का मिलकर ही था, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, therefore the total number of question equal to कितना था, एक्स प्लस वाई था, तो एक्स प्लस वाई कितना हो जाएगा, एक्स का वैल्यू कितना है पंद्रह और प्लस में पाँच, तो ये कितना हो जाएगा बीस। तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितना था, बीस था। आई होप ये आपको समझ में आया होगा और ये आप समझ गया। अगर आपको ऐसे भी पूछे कि टोटल करेक्ट कितना हो गया, तो पाँच से आप इधर ये कितना कर सकते हैं, पच्चीस, पंद्रह पर करेक्ट है, वाई कितना है इनकरेक्ट हो गया पाँच, तो इतना समझ में आ गया। और इसका आंसर कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा, चार का तीन नंबर क्वेश्चन। आई होप ये समझ में आ गया होगा, नहीं समझा एक बार और देखिए, फिर इसे समझने की कोशिश कीजिए। चलिए आज हम लोग इतने ही देखेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।